चावल उस दिन दान किया जाता है, ठीक है। मकर आपको देखिए मैं क्वांटिटी नहीं बताऊंगी, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। तो सबसे पहले चावल, देखिए ज़िंदगी में ना आदमी भाग दौड़ के लाइफ में ना दान जैसे भूल जाता है। कमाते तो हम हैं लेकिन दान करना ना भूल जाते हैं। लेकिन मकर संक्रांति ऐसा व्रत। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में हमेशा की तरह जय माता दी ज़रूर लिखिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि मकर संक्रांति जो है हमें कब मनानी है, चौदह को हम मनाएं या पंद्रह को मनाएं। और मकर संक्रांति की आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं इन एडवांस। तो चलिए आज मैं बताऊंगी कि मकर संक्रांति में बच्चों से क्या दान करवाएं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो बड़े लोगों को हमें दान करने के लिए देनी चाहिए। इससे भी अधिक भी आप दे सकते हैं और इससे कम भी दे सकते हैं। तो इसी के ऊपर हमारा वीडियो है। और साथ में एक चीज़ और बताऊंगी कि मान लीजिए कि बहुत सारे लोग हैं ना कि अनाज वगैरह दान नहीं कर पाते हैं कि कहाँ देंगे, सबके पास मंदिर नहीं है, फैसिलिटी नहीं है, ब्राह्मण नहीं मिलते हैं, किसको देंगे, तो उसके लिए आपको किन चीज़ों की दान करनी चाहिए, तो इसी के ऊपर आज का हमारा वीडियो है। इससे पहले दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हमें ज़रूर दान करनी चाहिए मकर संक्रांति के दिन। तो देखिए एक थाली लेंगे, सबसे पहले एक थाली ले लीजिए, ये जो ही आपके पास पात्र है थाली ले लीजिए। इसमें आपको ना चावल, जैसे चावल उस दिन दान किया जाता है, ठीक है। मकर आपको देखिए मैं क्वांटिटी नहीं बताऊंगी, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। तो सबसे पहले चावल, देखिए ज़िंदगी में ना आदमी भाग दौड़ के लाइफ में ना दान जैसे भूल जाता है। कमाते तो हम हैं लेकिन दान करना ना भूल जाते हैं। तो देखिए चावल आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा, अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा आपको कितना दान करना है, क्योंकि दान तो हम करते ही हैं लेकिन मकर संक्रांति का दान एक महादान माना जाता है। खिचड़ी के दिन दान करना, तो चावल उस दिन दान किया जाता है। चावल लेंगे, साथ में हमें क्या लेना है, हल्दी। जो ही आपके घर पुरुष है ना उनको ज़रूर दीजिए दान करने के लिए। तो हल्दी के आप पाउडर भी इस जगह पे ले सकते हैं, क्योंकि हल्दी जो है बहुत शुभ माना जाता है। और दाल में आपको क्या लेनी है, दाल भी मैं बता देती हूँ। और दान कभी भी ना जैसे थोड़ा सा सेपरेट कीजिए, एक साथ मत कीजिए। देखिए मैं डाल के आपको, ये उड़द की दाल उस दिन दान किया जाता है, लेकिन काली वाली, मुझे काली वाली दाल नहीं मिला तो इसलिए मैं सफ़ेद दाल आपको दिखा रही हूँ। अगर आपको मिल जाए उड़द की दाल काली वाली तो वही आप दान कीजिएगा, क्योंकि काले चीज़ों का ही उस दिन दान किया जाता है, ठीक है।
उड़द काला हो, ये तिल भी, तीसरी चीज़ क्या है, तिल। काला तिल अगर आपके पास है तो काला तिल दान कीजिए। और अगर इस जगह पे आप चाहें तो तिल का लड्डू भी हम जो बनाते हैं वो लड्डू भी आप दान कर सकते हैं। तो तिल का लड्डू या काला तिल आपको उस दिन दान करनी चाहिए, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हो गई, आपको समझ में आ रही होंगी। इस जगह पे लेकिन काला दाल लीजिएगा अगर मिले तब। साथ में हमें क्या दान करनी है, सब्जियां। देखिए दान करना ना ऐसा माना जाता है कि जो हम दान करते हैं वो हमें अगले जन्म में मिलता है। तो थोड़ा सा दान की चीज़ें हमें ध्यान से दान करनी चाहिए कि जो ही दान करे वो सामने वाले के काम में आ जाए, उनके यहाँ जाए तो मतलब लोग उसको सही से इस्तेमाल कर पाएँ। तो ऐसी चीज़ें हमें दान करनी चाहिए। तो आप चाहे तो आलू, प्याज, लहसुन मत दान कीजिएगा, गोभी, मटर, खिचड़ी के लिए khichadi ka dan इसको बोला जाता है। तो यही सब चीज़ें हम दान करते हैं। और साथ में नमक, अगर आप चाहे तो नमक भी दान कर सकते हैं, ठीक है। तो खिचड़ी वाली चीज़ें उस दिन दान किया जाता है। अगली चीज़ क्या है कि अगर आप चाहें तो देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, आप ना ऐसे चिवड़ा का भी दान कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा आइडिया के लिए आपको बता रही हूँ। देखिए जैसे कि आप चिवड़ा, गुड़, इन सभी चीज़ों का दान करते हैं। साथ में दही अगर आपको मिले तो दही का भी उस दिन लोगों को, लोग दान में खिचड़ी खिलाते हैं, गरीबों को दान करते हैं, दही चिवड़ा खिलाते हैं। जो ही आ, लोग हैं जिनके पास नहीं है, अगर आप चाहें गंगा घाट जा रहे हैं वहाँ भी आप दान कर सकते हैं, या किसी ब्राह्मण को भी दान करके आप दे सकते हैं। ज़रूरतमंद लोगों को आप उस दिन भोजन भी करा सकते हैं, खिचड़ी बनाकर या खिचड़ी में जितनी सामग्रियाँ इस्तेमाल होती हैं वो सब चीज़ें भी आप दे सकते हैं ज़रूरतमंद लोगों को, ठीक है। तो चिवड़ा भी आप दे सकते हैं और ये गुड़ भी दे सकते हैं। और मैं देखिए लड्डू अभी मैं बनाई नहीं हूँ, एक तिल का लाई भी बोलते हैं, लड्डू भी बोलते हैं, तिलवा भी बोलते हैं। तो चिवड़ा का भी मिलता है, चावल का भी मिलता है। तो अभी मेरे पास नहीं है, मैं बनाई नहीं हूँ, अगर आपके पास है तो वो भी दान किया जाता है। वो तिल का लड्डू या चिवड़ा का, चावल का, मूढ़ी का, कई प्रकार से आते हैं। तो ये हो गया। अगली चीज़ क्या है, साथ में ना आपको ध्यान रखनी है कि जैसे पैसा, मुद्रा उस दिन अपने हस्बैंड के या आपके घर में जो ही बड़े बुजुर्ग हैं उनको पैसा पचास, सौ जितना आप देना चाहते हैं, बीस, दस, जितना आपसे हो सके आप दे सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखनी है। देखिए जितनी चीज़ें दान वाली है वो मैं आपको दिखा दी, दाल, तिल, चिवड़ा, गुड़ अगर देना चाहें तब, अगर चिवड़ा गुड़ नहीं भी रहेगा तो इतनी चीज़ें तो आपको ज़रूर दान करने के लिए अपने हस्बैंड को या अपने ससुर जी को या आपके घर में जो ही हैं आप खुद भी दान कर सकती हैं, ठीक है। तो ये हो गई दान की बातें। अगली चीज़ क्या है और देखिए मैं, मुझे तो अभी मिला नहीं, जो लाई मैं बोल रही हूँ ना लड्डू वगैरह, तो इस जगह पे देखिए ये तिल का भी आता है, चिक्की वगैरह, आप चाहें तो तिलकुट उसको बोलते हैं। तो इस प्रकार से मैं बस आइडिया के लिए आपको दिखा रही हूँ, तो आप ऐसे भी मतलब वो लाई भी दान कर सकते हैं, लड्डू भी दान कर सकते हैं। छोटे बच्चों को कैसे करनी है, छोटे बच्चों को अगर इतना सब नहीं देना है तो हर आदमी को आपको तिल और चावल, देखिए मैं दो जगह रख के भी आपको समझा दे रही हूँ, बच्चों को कम से कम चावल और साथ में ऐसे तिल मिक्स करके हर बच्चे को आपको दान करा देनी चाहिए। दस रुपये हो, बीस रुपये हो, उतना दे के आपको बच्चों को दान करवानी चाहिए। बड़े लोगों को आप इस प्रकार से सजा के दान करवाइए, लेकिन छोटे बच्चों को आप और कुछ नहीं तो देखिए हर बच्चे से इतना तो दान आप करवा ही सकते हैं, आ, मतलब अगर चाहें तब। एक चीज़ और बता देती हूँ, वो क्या हो गई कि मान लीजिए कि सबके पास पंडित जी नहीं है, ब्राह्मण मिलते नहीं हैं, मंदिर में कहाँ दान दें, मंदिर भी हर आदमी के पास नहीं है। तो आप लोग कहते हैं दीदी दान की चीज़ों में कीड़े लगने लगते हैं, चींटी लगे, सही बात है, अब ऐसे रखा रहेगा तो लगेगा ही। तो क्या करनी है कि अगर मान लीजिए इतना सब सामग्री आप नहीं देना चाहते हैं तो हर परिवार ना उस दिन दान लेकिन पक्का कीजिएगा। मेरे कहने का मतलब ये हुआ, जितना ही भगवान ने दिया है, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये, पचास, आपकी मर्जी है। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप पाँच सौ का नोट दीजिए, लेकिन आपके पास जितना, तो हर व्यक्ति के लिए मैं बता दे रही हूँ, जितने आपके घर में सदस्य हैं, अगर बड़े हैं तो उनको और ज़्यादा देना चाहती हैं तो दे सकते, लेकिन हर बच्चे से उस दिन आप दान करवाइएगा, ठीक है। दस, बीस, पच्चीस जितना ही देना चाहते हैं, अगर अनाज नहीं दे रहे हैं तब तो ये हो गई दान करने की विधि, ठीक है। अगर देना चाहते हैं तो चावल और तिल तो बच्चों से भी ज़रूर करवाइए, और बाकी सब घर के बड़े लोगों के लिए ये सब चीज़ें आपको देनी है। तो ये हो गई दान की प्रक्रिया। तो यही सब दान की चीज़ें थी। दान अगर आप करना चाहते हैं तो अनाज का भी कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो पैसा का भी कर सकते हैं, कंबल का भी कर सकते हैं, और कपड़े भी आप स्वेटर वगैरह ऊनी कपड़े भी ज़रूरतमंद लोगों को आराम से दे सकते हैं, आपकी मर्जी है। और आप लोग पूछ रहे थे दीदी कब है मकर संक्रांति, तो देखिए मकर संक्रांति का एक अपना ही महत्व है। हर साल ये चौदह तारीख को ही पड़ता है, कभी पंद्रह को भी पड़ता है, क्योंकि सूर्य जो है ना राशि परिवर्तन करते हैं, एक राशि से दूसरे राशि में जाते हैं, तभी मकर संक्रांति और स्नान पड़ता है, जो लोग नहाने जाते हैं। अलग अलग नाम से इसके अलग अलग महत्व भी हैं, अलग अलग तरीके के उस दिन पकवान भी बनते हैं, अलग अलग तरीके से लोग मनाते भी हैं। तो सबके अपने अपने महत्व हैं, अपने अपने तरीके से लोग अपने अपने राज्य में मनाते हैं। लेकिन एक चीज़ बता दूं कि इस साल ना हम लोग जो है खिचड़ी का पर्व व्रत और मकर संक्रांति कह लीजिए, वो हमें पंद्रह को मनानी है। और उस दिन दिन पड़ा है शनिवार, तो शनिवार को आपको मालूम ही है काले चीज़ों का दान करनी चाहिए, तो तिल आप बिल्कुल मत भूलिएगा, पैसे के साथ तिल का भी दान कर दीजिएगा। तो पंद्रह को आप खिचड़ी का व्रत मनाइए, मकर संक्रांति का त्यौहार मनाइए। और एक जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो क्या है कि उस दिन ना जनेऊ, इस जनेऊ को उस दिन ना बदला जाता है। अगर आपके घर में जनेऊ लोग पहनते हैं, आपके यहाँ पहना जाता है, क्योंकि हर आदमी जनेऊ नहीं पहनता है, लेकिन ये जनेऊ जो है अगर आपके यहाँ पहना जाता है तो मकर संक्रांति के दिन जो है ऐसा माना जाता है खरमास के बाद जनेऊ हर पुरुष को चेंज कर देनी चाहिए, बदल देनी चाहिए। तो उस दिन आप ना ज़रूर मकर संक्रांति के दिन जनेऊ अपना बदल दीजिएगा, बदलवा दीजिएगा। तो ये हो गई जनेऊ की बात। पक्का भूलिएगा मत, अपने घर के हर मेंबर मतलब जो पहनते हैं उनको ज़रूर नया जनेऊ उस दिन दे दीजिएगा। और देखिए सभी चीज़ों का दान कैसे करते हैं, दान एक तो हर चीज़ को छू छू के दान करनी चाहिए, ठीक है। हर चीज़ को आपने मतलब टच कर लीजिएगा और छू के सभी चीज़ों का आपने दान कर लिया, ठीक है। उसके बाद ना पानी साथ में जल लेकर ही दान करनी चाहिए। कैसे करनी चाहिए वो भी बता दे रही हूँ। हाथ में थोड़ा सा जल लेके, पानी लेके और ऐसे घुमा के ना, खिचड़ी का दान है बोलते हैं, पानी को ना दो बार ऐसे पानी हाथ में लेके दो बार ऐसे करके चारों तरफ से गोल करके और सबको एक ही बार नमस्कार कर लेनी चाहिए और दान दे देनी चाहिए। अगली चीज़ क्या है वो भी बता देती हूँ कि ये दान की चीज़ें ना, मान लीजिए आप किसी को देने जा रहे हैं, ऐसे मैं अपने जीतिया या तीज के वीडियो में बता चुकी हूँ, फिर भी बता दे रही हूँ कि ये सब चीज़ें एक एक लोग है ना चावल में मिला देते हैं, दाल में मिला के, पंडित जी को देना है बस, ब्राह्मण को देना है, कैसे भी दे दो, वैसे आपको नहीं देनी है। आपको ना एकदम सम्मान के साथ, आदर के साथ, जैसे दाल है तो दाल एक अलग देंगे, सेपरेट देंगे, मतलब आपको समझा दे रही हूँ, ठीक है। जितनी भी चीज़ें हैं ना आपको अलग अलग देनी चाहिए, पेपर में दीजिए या ऐसे पन्नी में छोटे छोटे दीजिए, लेकिन आपको बर्तन तो देंगे नहीं, अगर नया बर्तन देना चाहते हैं तो वो भी आप दे सकते हैं, लेकिन ऐसे आप मिक्स करके मत दीजिएगा। मेरे कहने का मतलब है कि हर चीज़ को मिलाकर किसी को नहीं देनी चाहिए, अलग अलग करके सेपरेट करके आपको देनी चाहिए। ब्राह्मण के यहाँ या मंदिर में भी देते हैं तो पेपर में अलग अलग करके ही आपको देनी चाहिए। और जनेऊ का क्या नियम है थोड़ा सा देख लीजिए। मैं तो लेडीज़ हूँ, मुझे तो नहीं बतानी चाहिए, लेकिन फिर भी बता दे रही हूँ कि देखिए जनेऊ का नियम क्या है। हमारे घर जब पहनते हैं मकर संक्रांति के दिन तो क्या बोला जाता है वो भी थोड़ा सा जान लीजिए, जो पहनेंगे उनको आइडिया लगेगा। तो देखिए इसको खोल के मैं थोड़ा सा बता दे रही हूँ। जब ज़मीन पर बैठ के एक तो दान करनी चाहिए, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया के लिए टेबल पे दिखा रही हूँ। तो देखिए जनेऊ को ऐसे पकड़ लेने का, मैं थोड़ा आप लोगों को जो पुरुष है उनके लिए बड़ा ये उपयोगी रहेगा।
तो थोड़ा सा देख लीजिए कैसे करते हैं। इसको पहनने से पहले क्या करना है, मान लीजिए ये धरती है तो इसको ना ऐसे छुआ के इसको जनेऊ को इसमें टच करा के धरती छू, अनाज छू, बर्तन छू, खिचड़ी का दान है। धरती छू, अनाज छू, बर्तन छू, खिचड़ी का दान है। से आपको पांच बार बोलनी है, धरती छू, बर्तन छू, अनाज छू, खिचड़ी का दान है। इस प्रकार से पांच बार बोल के फिर आप पहन लीजिएगा जनेऊ को। तो इसका यही नियम है, लेकिन पक्का बदल लीजिएगा। और स्नान विधि हमें कैसे करनी है, स्नान की क्या प्रक्रिया है, क्या विधि है। अगर गंगा स्थान आप जाते हैं, गंगा तट पे जाते हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन घर में स्नान करने की क्या विधि है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तो यही तक का था हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए और प्रेम से मकर संक्रांति का व्रत मनाइए।